UP की राजनीति में जातिगत जनगणना का जिन एक बार फिर से बाहर आ गया है, लेकिन समर्थन करते रहे, मांग करते रहे और सहयोगी दल के नेता भी हैं संजय निषाद जी। संजय जी, आप तो कहते रहे, कल केशव जी ने सदन में भी कह दिया कि मैं और मेरे शीर्ष नेता इसके पक्ष में है और इस पर राजनीति सपा कर रही है। जब पक्ष में है तो शुरुआत भी करा लीजिए।
आज के दिन में पहला आज जो विपक्ष की बात कर रहे हैं तो विपक्ष आज जब सत्ता में रहे तो याद नहीं आए, आज सत्ता से बाहर हो गए तो ये जातियाँ याद आ रही। आज मैं पहला नेता हूँ कि जात कि हम गिनती के लिए आंदोलन चलाया और जिसके बदले में उन्होंने गोली मारा और आवाज़ दबाने की कोशिश की। जातिगत जनगणना उन्नीस सौ इकतीस से होती है, इकतालीस है, इकसठ में हुई। इकसठ में हुई तो जो जातियाँ अनुसूचित जात में गिनी गई तो एक चमड़ा अनुसूचित जात के हकदार हैं लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद, प्रधान से प्रमुख तक। तो ऐसी जातियों को ओबीसी में गिनने, गिन गिनना ओबीसी बना दिया इन लोगों ने, क्योंकि ओबीसी कौन होगा कौन नहीं होगा राज्य सरकार का मामला, और एससी कौन होगा दिल्ली का है। तो दिल्ली से ये जातियाँ अनुसूचित जात में है और इनके मुताबिक ये जातियाँ ओबीसी में, तो ये जो अनुसूचित जात की सूची में सूचीबद्ध अधिकार प्राप्त है उन्हें ओबीसी में गिनवाना चाहते हैं, जिससे इनके लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद पर लूट मच जाए। भाई आज के दिन में दिल्ली के, दिल्ली से सर्टिफिकेट बना मल्लाह का बेटा रामचरित्र जो है निषाद जो है मछली शहर से लड़के जीत सकते हैं सुरक्षित सीट पर, तो उत्तर प्रदेश का निषाद क्यों नहीं लड़ेगा? कि उत्तर प्रदेश के निषाद को ये लोग मूर्ख बनाकर ओबीसी में डालकर इनके हिस्से में डकैती डालना, तो ये चाहते हैं एक बार फिर ये निषाद, अब जब हमने लिखवा लिया आरजीआई से कि केवट मल्लाह कश्यप कहाँ लेदरमैन, वाशरमैन, फिशरमैन, क्राफ्ट्समैन ये अनुसूचित हैं, तो अब ये चाहते हैं कि एक बार फिर ये जो, जो नॉन पॉलिटिकल जातियाँ हैं जिनके लोग यहाँ नहीं हैं, तो ऐसे लोगों को चाहते हैं कि ओबीसी में गिन जाएँ। तो जब ओबीसी में गिन लिए जाएंगे तो फिर लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद लूटते रहे।
लेकिन, लेकिन इस मुद्दे पे आपने भी समर्थन दिया है। सामने वाले समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का कहना है कि आप जो है केवल शगुफा छोड़ रहे हैं, आपकी नीयत नहीं है कराने की। लेकिन आपके सर्वोच्च नेता छत्तीसगढ़ में भी कह चुके हैं कि समय आने पर हम आएंगे।
मैं निश्चित रूप से विसंगति दूर हो, एक सौ तिरानवे जातियां जिन्होंने देश को आज़ाद कराया हो, कानून बना के उजाड़ी गई हो, रोड पर घूम रहा हो और सूचीबद्ध अनुसूचित जाति, तो ऐसी जातियों को कहाँ गिनेंगे आप? ओबीसी में वो भी तो नागरिक हैं, उनके वजह से तो संविधान बना है। तो ऐसे लोगों की विसंगति दूर किया जाए, स्टैंड सही हो जाए कि कहाँ वो गिने जाएंगे। इस पर विपक्ष क्यों नहीं खड़ा होता, क्यों नहीं साथ देता हमारा कि अनुसूचित जाति की सूची में सूचीबद्ध जितने लोग हैं, जो उन्नीस सौ इकसठ में गिनती हुई थी सत्तर लाख थी और सात हज़ार मारने वाली गिनती क्यों कराना चाहते भाई? भाई एक बार कोई सत्तर लाख था और फिर ओबीसी में बाद में गिन, भाई अनुसूचित जात की तो गिनती हमेशा होती है, ये संविधान में लिखा हुआ है। अनुसूचित जात और अल्पसंख्यक की गिनती हमेशा होती है और होती रहेगी। जो बची जातियां उनकी गिनती नहीं होती है, तो बची जातियों के में अनुसूचित जात के लोगों को क्यों लाएंगे आप, जो ऑलरेडी गिनती होती रही है।
तो इन तमाम चीजों को दूर करने के लिए आप सिफारिश करेंगे कि इस पे काम करें?
निश्चित रूप से आज के दिन में सिफारिश क्या, उसके लिए हम लड़ाई लड़ रहे हैं, यहाँ से प्रधानमंत्री तक है, उसका रिजल्ट भी निकला। सत्तर साल जब मैं खोजना शुरू किया तो इन जातियों का हक कैसे लूटा जाता है, तो पहले इनका आधार खत्म करो। पब्लिक फाइल चौहत्तर बटा चार बटा उन्नीस सौ पचास, जिसमें S C S T reservation के लिए सभी राज्य सरकारों से मंगाया गया था रिपोर्ट, उसके आधार पर संविधान में सूचीबद्ध किया गया, वो फाइल गृह मंत्रालय से गायब है और दो मंत्रियों के खिलाफ मुकदमा लिखा रखा हूँ। आज के दिन में पहली बार है कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने लिखा पत्र और आरजीआई ने कहा कि नहीं, केवट मल्ला मझवार अनुसूचित, तो जब जो आरजीआई एक्सेप्ट कर लिया तो उसको अनुसूचित जात में गिना जाओ, अनुसूचित जात की तरह ऐसी जात निश्चित रूप से ये लोग बेईमान लोग हैं।
सपा की नीयत नहीं है।
संविधान के मुताबिक गिनती होनी चाहिए, बेईमान के मुताबिक नहीं।
चलिए, संविधान के मुताबिक ही गिनती होनी चाहिए और इस पर राजनीतिक लाभ समाजवादी पार्टी ढूंढ रही है और बीजेपी और उसके घटक दल जातिवाद जनगणना को लेकर के कहीं ना कहीं फिलहाल के तौर पर सुरक्षित होते नजर आते हैं। लखनऊ से कैमरामैन संदीप के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।